प्रश्न संख्या 31 से 33 दिए गए परिच्छेद पर आधारित हैं। परिच्छेद में एक विषाणु H N H one N one के संक्रमण से होने वाले फ्लू, उससे निपटने के लिए सरकार द्वारा किए जा रहे उपायों की कमियों और उस, उससे निपटने के लिए संभावित प्रभावी उपायों के बारे में चर्चा की गई है। तो हम प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न संख्या 31, इस परिच्छेद के माध्यम से सर्वाधिक महत्वपूर्ण संदेश क्या दिया गया है? विकल्प A, H one N one influenza एक सुसाध्य रोग है और इसके पुनः प्रसार को निवारित किया जाना चाहिए। विकल्प बी, सरकार स्वाइन फ्लू के प्रसार के निवारण और नियंत्रण हेतु पर्याप्त उपाय नहीं कर रही है। विकल्प सी, तनाव की स्थिति में व्यावहारिक दृष्टिकोण और प्रभावी जागरूकता फैलाने से एच वन एन वन द्वारा जीवन के खतरे की गंभीरता को कम किया जा सकता है। विकल्प डी, लोगों को मौसमी रोग के प्रसार के बारे में पहले से जागरूक किया जाना चाहिए। तो इस प्रश्न के उत्तर के लिए यदि हम परिच्छेद पर विचार करें तो पता चलता है कि विकल्प सी प्रश्न का सही उत्तर है तनाव की स्थिति में व्यावहारिक दृष्टिकोण और प्रभावी जागरूकता फैलाने से H one H one N one द्वारा जीवन के खतरे की गंभीरता को कम किया जा सकता है। इसके लिए हम परिच्छेद की इस पंक्ति का भी संदर्भ ले सकते हैं कि वार्षिक मौसमी रोग संक्रमण एवं प्रसार को रोकने हेतु सार्वजनिक स्वास्थ्य अधिकारियों द्वारा न्यूनतम और किफायती मूल्य पर जागरूकता उत्पन्न करने हेतु उन्नत योजना और तैयारी से जनहानि की रोकथाम में बहुत अधिक सफलता मिलेगी। तो इससे पता चलता है कि प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या 32, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन दिए गए हैं। पहला, जन सामान्य की गंभीर स्थिति राज्यों द्वारा तब उपेक्षित हुई जब कई राजनीतिक व्यक्ति संक्रमित हुए। कथन दो, प्राधिकारियों ने इस रोग के बारे में लोगों को सूचना देने के उपायों को लागू किया था। इस प्रश्न के उत्तर के लिए यदि हम परिच्छेद पर विचार करें तो पता चलता है कि कथन एक सही नहीं है, क्योंकि परिच्छेद में यह उल्लेख तो किया गया है कि एच वन एन वन से प्रभावित राज्यों की तैयारी के स्तर का पुनरीक्षण प्रायः मौतों के प्रकाश में आने के बाद होता है। इस बार कुछ, इस बार कुछ राज्यों में कई राजनीतिक व्यक्तियों की सक, की जांच के सकारात्मक परिणाम आने के पश्चात तैयारी की गई। इससे पता चलता है कि संक्रमित लोगों के जनसामान्य की कोई उपेक्ष, उपेक्षा की गई, ऐसी कोई चर्चा परिच्छेद में नहीं की गई है, तो कथन एक गलत है।
कथन दो सही है, इसके लिए हम परिच्छेद की इस इन पंक्तियों का संदर्भ ले सकते हैं कि राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र एनसीडीसी की एक 24 घंटे निगरानी करने वाली सेल एच वन एन वन पर पूछताछ, जनता को सूचित करने और डर भगाने हेतु जारी है। दूसरी तरफ़ संबंधित राज्य इस संकट को काबू करने में हेतु अपना आंशिक कार्य कर चुके हैं। राजस्थान ने संकट सूचना जारी करते हुए दैनिक रूप से स्थिति पर निगरानी करने हेतु जिला स्तर पर कार्यबलों की घोषणा करते हुए एक कदम अधिक बढ़ा दिया है। इससे पता चलता कथन दो सही है और इस प्रकार प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी है। अगला प्रश्न प्रश्न संख्या 33, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, देश में किफायती दवाओं, दवाइयों और प्रशिक्षित अर्धचिकित्सीय कर्मियों की समुचित उपलब्धता का अभाव है। कथन दो, राज्यों ने संकट सूचना जारी कर तथा निःशुल्क इलाज कर अपनी भूमिका का निर्वहन किया। तो इस प्रश्न के उत्तर के लिए यदि हम परिच्छेद पर विचार करें तो पता चलता है कि दोनों ही कथन गलत हैं। इसके लिए हम परिच्छेद में जो उल्लेख किया गया है वह देख सकते हैं, केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने स्थिति की समीक्षा राज्यों के सार्वजनिक स्वास्थ्य संस्थाओं में दवाओं की पर्याप्तता, चिकित्सकों की तैयारी एवं प्रशिक्षण तथा अर्धचिकित्सीय कर्मियों के दृष्टिकोण से किया था। इस प्रकार दवाओं की, दवाइयों की या प्रशिक्षित अर्धचिकित्सकीय कर्मियों की समुचित उपलब्धता का अभाव है, ऐसी कोई चर्चा परिच्छेद में नहीं की गई है। कथन दो भी गलत है, क्योंकि संकट सूचना जारी करना या इलाज की जो बात है, विशेषकर संकट सूचना जारी करने की बात, वह केवल राजस्थान के संदर्भ में है। ऐसा स, राजस्थान के अलावा अन्य राज्यों ने भी किया, ऐसी कोई चर्चा परिच्छेद में नहीं की गई है। इस प्रकार दोनों ही कथन गलत हैं और प्रश्न का सही उत्तर विकल्प डी है।